Hello everyone, welcome to our YouTube channel Dream Insight Classes. तो good evening to all of you. आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ 25 most important questions for RRB NTPC। ठीक है, तो RRB NTPC का एग्जाम आ रहा है तो वहाँ पे Static GK का भी रोल होता है। वहाँ से काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं यहाँ पे लेके आई हूँ जो कि आपके एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो Static GK का भी वहाँ पे काफ़ी बड़ा रोल होता है। तो मैं यहाँ पे six month, last six month की कुछ current affairs जिसमें Static GK से रिलेटेड है वो इस वीडियो में कराने वाली हूँ। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आ-, आगे आने वाली हर अपडेट्स को आप मिस ना कर पाएँ। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। तो क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे है कि सोजिम किस देश की संसद को जाना जाता है। कि जो सोजिम है वो आपने नया नाम सुना होगा कि सोजिम है वो किस देश की संसद को जाना जाता है। ठीक है, ओके, तो यहाँ पे देखते हैं कि जो सोजिम है वो किस देश की को जाना जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन में दे रखे हैं Denmark, Poland, Taiwan and Sweden. यहाँ पे ये हमें ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो सोजिम है वो क्या होती है। तो यदि मैं, अ, यहाँ पे इसका जो सही आंसर होगा सबसे पहले मैं वो बता देती हूँ। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा पोलैंड। तो पोलैंड हो गया इसका राइट आंसर। ठीक है, तो ये क्या होती है, तो देखिए अपने, अ, जो पोलैंड में होते हैं, पोलैंड की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे अपर हाउसेज होते हैं। ठीक है, अपर हाउसेज होते हैं उनको हम सीनेट बोलते हैं। ठीक है, और अपने जो लोअर, जो अपने लोअर हाउसेज होते हैं, ठीक है, उनको हम क्या बोलते हैं, सोजिम। जो संसद होती है उनको हम बोलते हैं सोजिम बोलते हैं। ठीक है, तो देखिएगा अपने जो भारत में है ना, भारत में अपने यहाँ होती हैं, भारत में राज्यसभा और क्या होती है, लोकसभा। ठीक है, तो भारत की संसद तीन से मिलकर बनी होती है, जिसमें अपर, अ, जो हाउसेज होते हैं, जो उच्च संसद सं-, सदन होते हैं उनको हम बोलते हैं राज्यसभा। जो अपने उच्च सदन होते हैं उनको हम बोलते हैं राज्यसभा, और जो अपने निम्न सदन लोअर हाउसेज होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम? लोकसभा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा पोलैंड, इसका सही आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ डीडीसीए ने निम्न में से किसे अपना नया लोकपाल नियुक्त किया है? तो दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ, ठीक है, डीडीसीए ने निम्न में से किसे अपना नया लोकपाल नियुक्त किया है? तो यहाँ पे जो नया लोकपाल अध्यक्ष है वो है पिनाकी चंद्र घोष है। वो आपको याद रखना है कि जो अध्यक्ष है वो है पिनाकी चंद्र घोष है। ठीक है, तो यहाँ पे जो नया लोकपाल है वो किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा बदर दुर्रेज अहमद हैं, उनको नया लोकपाल के रूप में यहाँ पे नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो इससे पहले जो थे वो थे दीपक वर्मा। तो दीपक वर्मा इसके पहले अपने लोकपाल थे, उसकी जगह बदर दुर्रेज अहमद को रिप्लेस किया गया है। तो आपको याद रखना है कि इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए बदर दुर्रेज अहमद। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये जो अपने रेखाएं दे रखी है वो इसमें से कौन सी ऐसी रेखा है जो इनको सुमेलित नहीं करती है। ठीक है, तो हम बात करते हैं ऑप्शन ए की कि मैकमोहन रेखा। तो मैकमोहन जो रेखा है वो हम बचपन से अपने बुक्स में भी पढ़ते आए हैं, जो कि भारत में चीन के बीच में होती है। रेड क्लिफ की बात करें तो रेड क्लिफ जो रेखा है वो भारत में पाकिस्तान, ये भी अपना सही है। देन थर्ड नंबर पे आते हैं मेन रहीम रेखा। जो मेन रहीम रेखा है वो रूस व फिनलैंड के बीच में ही होते हैं, ये भी अपना सही है। लेकिन मैगिनाट रेखा जर्मन और ऑस्ट्रेलिया के बीच, तो ये गलत है। ये मैग मैगिनाट रेखा जो है वो जर्मन व ऑस्ट्रेलिया के बीच नहीं होती है, ये जर्मन और फ्रांस के बीच होती है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, यदि मैं इसकी बात करूं मैगिनाट रेखा की तो ये फर्स्ट वार के बाद हुआ था, जो कि फ्रेंच की साइड से हुआ था, और ये देश आपस में नहीं लड़े इसलिए ये रेखा खींची गई थी जो मैगिनाट रेखा थी। ठीक है, अब यहाँ पे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरहिपनी जलप्राप्त जलप्रपात किस राज्य में पाया जाता है? तो यहाँ पे जो इसका ऑप्शन है, option number A Kerala, option B Maharashtra, option C Orissa, option D Karnataka.
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका सही आंसर होगा उड़ीसा। तो उड़ीसा इसका सही आंसर होगा। तो यहाँ पे जो भारत के अंदर जितने भी वाटरफॉल हैं उनमें से एक है अपनी बरहिपनी जलप्रपात, जिसकी हाइट है 399 मीटर। ये आपको ध्यान रख ध्यान रखना है। और यदि इसके नेशनल पार्क की बात करूँ तो ये सिमलीपाल उड़ीसा में एक पार्क है सिमलीपाल, ठीक है। तो ये बरहिपनी जो जलप्रपात है वो उड़ीसा में है, ये आपको ध्यान रखना है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number five, foundation for environment education की तरफ से भारत के कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग के, के लिए चुना गया है? तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन की तरफ से भारत में कितने समुद्री तटों पे को ब्लू फ्लैग के लिए चुना गया है, तो आठ ब्लू फ्लैग के लिए यहाँ पे चुना गया है। इस यदि मैं इसके बारे में बात करूँ तो प्रेजेंट में एक ये और ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन, ठीक है। ये 2019 में दो तेरह बीचेस के बीच में हुआ था और 2020 में आठ बीचेस के रूप में हुआ है, ठीक है। तो यदि मैं इस ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं तो 1985 में यहाँ पे 1985 से यहाँ इसकी शुरुआत हुई थी। कहाँ से हुई थी? फ्रांस से इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। इसके बाद 2001 तक यूरोप में ओवरऑल फुल किया गया था और प्रेजेंट टाइम में इसके 47 कंट्रीज 47 कंट्रीज हैं वो इसके मेंबर हैं, ठीक है। तो 47 जो इसके कंट्रीज हैं वो इसके सदस्य हैं, ये आपको ध्यान देने वाली बात है। जो और इसमें जो भी कंट्री इसमें यदि अप्लाई करता है तो उसी का उसको टैग दिया जाता है, ठीक है। तो मैं बात करूं कि कौन-कौन से मैग्निफिकेशन जो अपने आइट्स थे, जो ब्लू फ्लैग कहाँ कहाँ पे हैं उसकी है मैं एक बार बात करती हूँ। तो अपने पास यहाँ देखिए जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला हुआ है, तो यहाँ पे ये जो गुजरात है, गुजरात के शिवराजपुर जो बीच है, ठीक है, ये गुजरात में है। उसके बाद दीव की बात करूँ, ये यहाँ पे ये गोगला बीच है। ऐसे ये आठ बीच हैं, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ गोल्डन बीच है जो उड़ीसा में है, जिसको ब्लू टैग दिया गया है। ये रुसिकंडा बीच है जो कि आंध्र प्रदेश में है। ये Radhanagar beach Andaman and Nicobar island में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये, ये जो बीच है वो कौन-कौन से राज्य से हैं जिनको ब्लू जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया गया है। ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किस टेनिस खिलाड़ी ने रिकॉर्ड 12 बार, ठीक है, 12 बार फ्रेंच ओपन सिंगल्स खिताब जीत लिया है? तो यहाँ पे क्वेश्चंस में पूछा है कि जो टेनिस खिलाड़ी है जिन्होंने रिकॉर्ड किया है 12 बार, जिन्होंने फ्रेंच ओपन सिंगल्स खिताब को जीत लिया है, तो वो है यहाँ पे राफेल नडाल, इसका सही आंसर होगा। तो राफेल नडाल ने रिकॉर्ड किया है 12 बार, जिन्होंने फ्रेंच ओपन सिंगल्स का खिताब जीता है। ठीक है, जो ये टूर्नामेंट है वो टेनिस से रिलेटेड है। ठीक है, अब हम चलते हैं और इसकी यदि मैं बात करूँ राफेल नडाल की, तो ये कहाँ से हैं? स्पेन से हैं। ठीक है, तो ये स्पेन से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, शांति के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 निम्न में से किसे प्रदान किया गया है? शांति के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 इनमें से किसे प्रदान किया गया है? तो बताइए इसमें से किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया है? World world food programme, Greta Thunberg, राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप एंड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस जो होते हैं वो एग्जाम में बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं, वो पूछे जाते हैं। यहाँ से Static GK से यही क्वेश्चंस बनते हैं। तो मैं यदि इसकी बात करूं तो इसका जो सही आंसर होगा, सही आंसर होगा इसका वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। इसका सही आंसर होगा वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। ठीक है, जो कि एक असिस्टेंट ब्रांच है जो कि यूएनओ की है। ठीक है, ये एक ब्रांच है यूएनओ की, यूनाइटेड नेशनल नेशन ऑर्गेनाइजेशन की। यह ऑर्गेनाइजेशन 2019 में भी काफ़ी पॉपुलर हुई है और 2019-20 में, और जबकि यहाँ पे कोविड नाइन्टीन का प्रकोप फैला हुआ था, तो तब इन्होंने ना 88 कंट्रीज़ में मिलियन लोगों तक खाना पहुँचाया था। तो इस कार्य को देखते हुए इन्हें ये जो नोबेल पुरस्कार है वो दिया गया था। ये आपको यहाँ पे याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स की तरफ से जारी रैंकिंग में कौन लगातार, यहाँ पे लगातार आएगा, लगातार तेरहवें साल, लगातार तेरहवें साल भारत के सबसे अमीर लोगों की सूची में पहले स्थान पर है। तो यहाँ पे क्वेश्चंस पूछा गया है कि जो फोर्ब्स की तरफ से जारी की गई थी जो रैंकिंग थी वो लगातार तेरहवें साल भारत के सबसे अमीर जो लोगों की सूची में थे वो कौन है? अनिल अंबानी, अंबानी है या गौ, गौतम अंडा अडानी है या मुकेश अंबानी है या शिव नाडार है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा ऑप्शन सी। हाँ, ऑप्शन सी मुकेश अंबानी है, वो तेरहवीं बार भी सबसे अमीर लोगों की सूची में पहले स्थान पर है। यदि मैं इसकी नेटवर्थ की बात करती हूँ कि कितनी है, तो इसकी है dollar eighty eight point seven billion, ये इसकी नेटवर्थ है, ठीक है। और सेकंड नंबर पे यदि मैं बात करती हूँ तो अडानी अडानी ग्रुप की तरफ से है, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है कि ये करंट से Static GK का क्वेश्चंस बना है। तो इसका जो सही आंसर होगा जो फर्स्ट नंबर पे है मुकेश अंबानी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number nine, jet engine का आविष्कार किसने किया? तो जेट इंजन है उसका जो आविष्कार है वो किसने किया? तो जेट इंजन का जिसने आविष्कार किया था उसमें तीन लोगों के नाम आते हैं, ठीक है। बट हमारे ऑप्शन में यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें से कौन सा व्यक्ति या साइंटिस्ट है जिसका, जिन्होंने इसका आविष्कार किया था, ठीक है। तो यहाँ पे जिसका जो आंसर है, जिन्होंने इसका आविष्कार किया है वो है सर फ्रैंक व्हिटल। इन्होंने जेट इंजन का आविष्कार किया था। और दो हैं वो हैं, एक तो अल्बर्ट फोनो, एक है अल्बर्ट फोनो एंड दूसरा है हंस वोन। इन तीनों ने मिलकर जेट इंजन का आविष्कार किया है। और सबसे पहले जिसकी पहचान है वो 1930 में हुई थी, लेकिन इन्होंने जो पहली उड़ान है जेट इंजन ने वो 1941, 1941 में भरी थी। ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 10। भारत के मिसाइल महिला के रूप में किसे जाना जाता है? तो भारत की मिसाइल महिला के रूप में किसे जाना जाता है बताइए? इंदिरा गांधी, टेसी थॉमस, प्रियंका चोपड़ा, नीतू सिंह। बताइए यहाँ पे इसका क्या आंसर होगा? तो यहाँ पे जो भारत की मिसाइल महिला है उसके रूप में टेसी थॉमस के महिला है वो है टेसी थॉमस। तो इसका सही आंसर होगा टेसी थॉमस। तो इन्होंने क्या किया था कि जो अग्नि फोर्थ जो मिसाइल थी उस टाइम पर बनाई जा रही थी, तो डीआरडीओ की डीजी थी ये, ठीक है, डीआरडीओ की डीजी थी, ओके, कि डाटा जनरल थी। डीजी का मतलब होता है डाटा जनरल, ये आपको ध्यान देना है।
और डीआरडी डीआरडीओ का जो मुख्यालय है वो है दिल्ली में। ये आपको ध्यान देना है कि डीआरडीओ का जो मुख्यालय है वो दिल्ली में है। और इस मिसाइल की जो बात करूँ तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी थे और रॉकेट मैन जो फ़िलहाल अभी रॉकेट मैन है, ठीक है, तो रॉकेट मैन है वो हैं के सिवान जो इसरो के चेयरमैन हैं। और वर्ल्ड रॉकेट मैन की यदि मैं बात करूँ तो टीपू सुल्तान जी हैं, जिन्होंने पहली बार लोहे के रॉकेट को छोड़ा था। तो जो इसका जो वर्ल्ड रॉकेट मैन है उसे टीपू सुल्तान जी थे, ठीक है। तो भारत की जो मिसाइल महिला है वो है टेसी थॉमस, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस केंद्रीय मंत्री एवं एलजेपी नेता का 74 वर्ष की उम्र में बीमारी के कारण निधन हो गया था? हमारे जो केंद्रीय मंत्री थे एलजेपी नेता, उनका चौहत्तर वर्ष की उम्र में बीमारी का निधन हो गया, वो कौन थे? तो बताइए यहाँ पे रामविलास पासवान, सत्यानंद शर्मा, राजेंद्र सिंह, भगवान सिंह कुशवाहा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रामविलास जी। तो रामविलास जी थे वो, यदि रामविलास जी थे वो बिहार के सांसद थे और इनका जन्म भी बिहार में ही हुआ था और ये नौ बार राज्यसभा और लोकसभा के अध्यक्ष रह चुके थे। प्रेजेंट टाइम में ये consumer and food public distribution मंत्रालय में थे और इसको संभाल रहे थे, ठीक है। और इसका जो अतिरिक्त भाग था वो पीयूष गोयल जी को दे दिया गया था, जो कि प्रेजेंट में पीयूष गोयल जी रेलवे और कॉमर्स के चार्ज को संभाल रहे हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला निम्न में से कौन बन गई है? तो युद्ध सेवा मेडल पाने वाली जो पहली महिला है वो कौन बन गई है बताइए? अवनी चतुर्वेदी है, मिंटी अग्रवाल है, भावना कंठ या शिवानी सिंह? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो राइट आंसर होगा मिंटी अग्रवाल। जो युद्ध सेवा मेडल पाने वाली जो पहली महिला है वो है मिंटी अग्रवाल, ठीक है। मिंटी अग्रवाल है, जब हमारा बालाकोट जो एयर स्ट्राइक हुई थी तो उसमें केविन जो अभिनंदन कमांडर थे उनकी टीम में ये थी और जो कि एक पहली महिला थी, जो एक ही महिला थी उनकी टीम में, ठीक है। तो ये है मिंटी अग्रवाल जो आप देख सकते हैं, ये मिंटी अग्रवाल हैं जो कि उनकी टीम में थी।
ओके, तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तेरह, एसबीआई का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे बताइए जो एसबीआई का जो चेयरमैन है वो किसे नियुक्त किया गया है, और ये भी बताइए कि इससे पहले जो चेयरमैन थे एसबीआई के वो कौन थे। तो बताइए दिनेश कुमार खारे, यहाँ खरे भी कहीं ना कहीं खरे भी होता है, संजीव मिश्रा, हसमुख अधिया या मुरली रामास्वामी। तो बताइए एसबीआई का जो चेयरमैन है वो किसे नियुक्त किया गया है? तो जो एसबीआई का जो चेयरमैन है वो है दिनेश कुमार जी, दिनेश कुमार खरे, इसका राइट आंसर होगा। और ये किसकी जगह रिप्लेस हुए हैं? रजनीश कुमार की जगह। जो इसके पहले जो चेयरमैन थे वो थे रजनीश कुमार, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ओके, तो इसका जो इससे पहले था वो था रजनीश कुमार। यदि मैं इसके मुख्यालय की बात करूं, एसबीआई के मुख्यालय की, तो इसका जो मुख्यालय है वो है मुंबई में। एसबीआई का जो मुख्यालय है वो है मुंबई में, ये आपको ध्यान देना है। और इसकी जो फॉर्मेशन की जो स्थापना है वो bank of Madras and bank of Kolkata को मर्ज करके 1921 में इंपीरियल बनाया गया था और 1955 में इसको रिकंस्ट्रक्शन करके एसबीआई बना दिया गया था, ठीक है। तो अभी इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं दिनेश कुमार खारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो यहाँ पे इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये है क्वेश्चन नंबर 14। ओके, तो अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। तो क्वेश्चन नंबर 14 क्या है? भारतीय निशानेबाजी अश्वनी सिंह किस राज्य केंद्र शासित से संबंधित है? तो यहाँ पे अश्वनी जी हैं वो किस राज्य से संबंधित हैं, ठीक है, यहाँ ये पूछा गया है। तो बताइए जो अश्वनी जी हैं जो शूटर से रिलेटेड, निशानेबाजी से रिलेटेड गेम को खेलते हैं, वो किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन में है मध्य प्रदेश, नई दिल्ली, हरियाणा एंड जम्मू कश्मीर। तो बताइए यहाँ पे क्या आंसर होगा? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा न्यू दिल्ली, नई दिल्ली से ये बिलोंग करते हैं, नई दिल्ली से बिलोंग करते हैं जो अश्वनी सिंह है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 15, वेदांतु नामक ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म के ब्रांड एम्बेसडर निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो वेदांतु नामक एक लर्निंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जिसके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो किसे नियुक्त किया गया है? आमिर खान, अजय देवगन, वसंत देव एंड राहुल राय। बताइए यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? तो वेदांतु का जो लर्निंग कोचिंग है उसके जो ब्रांड एम्बेसडर है वो अभी बने हैं वो है आमिर खान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आमिर खान, ठीक है।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इतनी शक्ति हमें देना दाता के गीतकार के गीतकार और लेखक निम्न में से कौन हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो बताइए कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो ये जो ऑप्शन दे रखे हैं अभिलाष, रामेंद्र त्रिपाठी, तेजस व्यास एंड विनोद निगम। बताइए सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो जो प्रे जो गीत इन्होंने लिखा था, इतनी शक्ति हमें दे, हमें देना दाता जिनका हाल ही में निधन हो गया है वो है अभिलाष जी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है और उन्होंने ये गीत लिखा था। ठीक है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, question number seventeen. Blue book किस सरकार की रिपोर्ट या प्रकाशन है? किस देश की सरकार की रिपोर्ट या प्रकाशन है? इस तरीके से आएगा, यहाँ पे आएगा देश। ठीक है, बताइए इटली आ, सरकार की, फ्रेंच सरकार की, ब्रिटेन सरकार की या चीन सरकार की? तो बताइए क्या होगा। तो मैं यहाँ पे बात करूँ ब्लू बुक की, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ब्रिटेन सरकार। ठीक है, तो ऐसे ही क्या होता है, ऑरेंज ऑरेंज बुक होती है, वाइट बुक भी होती है। तो जो इसके बाद जो ऑरेंज बुक जो पब्लिकेशन है वो नीदरलैंड से होती है, नीदरलैंड की जो सरकार है। ठीक है, और यदि मैं वाइट बुक की बात करती हूँ तो वो चीन, पुर्तगाल जैसे देशों में होती है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशांत महासागर का अधिकतम गहराई क्या है? प्रशांत महासागर की जो अधिकतम गहराई है वो क्या है? तो आपको पता होगा जो प्रशांत महासागर है वो पृथ्वी का सबसे बड़ा ओशन है, लार्जेस्ट ओशन है। ठीक है, ये आपको पता होगा, ये लार्जेस्ट ओशन है पृथ्वी का, और इसको रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे ज्वालामुखी हैं वो पाए जाते हैं और इसे चैलेंजर डीप के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इसकी जो गहरी खाई है उसको मेरियाना गर्त के नाम से जाना जाता है। ठीक है, मेरियाना घृत के नाम से जाना जाता है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो प्रशांत महासागर की जो अधिकतम गहराई है उसके बारे में पूछा है, तो आ, इसकी जो गहराई है वो आएगी ten ten thousand ninety ninety four metre, इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। और प्रशांत महासागर कितने एरियाज में फैला हुआ है, तो यदि ऐसा क्वेश्चंस भी यदि एग्जाम में आता है तो सोलह point five, sixteen point five million kilometre square में ये फैला हुआ है, जो कि पृथ्वी का सबसे बड़ा लार्जेस्ट ओशन माना जाता है, ओशन है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 19, जापान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो यहाँ पे जापान के जो नए प्रधानमंत्री हैं उनके बारे में पूछा है किसे चुना गया है, तो बताइए। ऑप्शन है यहाँ पे Yoshihide Suga, Toshimitsu Motegi, Taro Kono and Junichiro Koizumi. तो यहाँ पे बताइए किसे चुना गया है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Yoshihide Suga, जो कि जापान के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं, जो एलडीपी पार्टी से बने हैं। और इससे पहले जो थे वो थे शिंजो आबे, इससे जो पहले थे वो थे शिंजो आबे, जो 2012 से लेके 2019 तक, 2020 तक, सॉरी 2019 से नहीं, 2012 से लेके 2020 तक थे। और अभी प्रेजेंट में जो अभी बने हैं नए प्रधानमंत्री वो हैं योशिहिदे सुगा, ठीक है। आपको याद रखना है ऑप्शन ए राइट आंसर। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इंजीनियर डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? जो इंजीनियर डे है वो निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा फिफ्टीन ऑफ सितंबर, ठीक है। तो 15 सितंबर को इंजीनियर डे मनाया जाता है। तो डे से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपको याद करने होंगे, क्योंकि ये भी एग्जाम में बहुत इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन के आते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राज्यसभा के उपसभापति कौन है? तो बताइए यहाँ पे राज्यसभा के उपसभापति कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा Harivansh Narayan Singh, option number D. जो हरिवंश नारायण सिंह हैं वो राज्यसभा के उपसभापति हैं, जो कि अभी री इलेक्शन हुए थे सितंबर 2020 में तब ये बनाए गए थे, जो कि बिहार से बिलोंग करते हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कर्नाटक के हुबली रेल स्टेशन का, कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या नाम रखा गया है? तो बताइए यहाँ पे जो कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर जो नाम रखा गया है वो क्या होगा? तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी रेलवे स्टेशन, इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पे है आ, लाल खान जो मकबरा है वो कहाँ पर है? तो लाल खान जो मकबरा है वो कहाँ है? तो बताइए ऑप्शन ए महेंद्रगढ़ हरियाणा में है, वाराणसी उत्तर प्रदेश या ग्वालियर मध्य प्रदेश या दिल्ली। तो इसका जो सही आंसर होगा, जो लाल खान जो मकबरा है वो है वाराणसी उत्तर प्रदेश में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉलीवुड के किस जाने माने एक्टर को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो बताइए जो कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है वो कहाँ है? दिल्ली में। ओके, ये जो नेशनल स्कूल ड्रामा है ये दिल्ली में है और इसके जो प्रमुख है वो नियुक्त किए गए हैं। बताइए आप किसे नियुक्त किया गया है? तो परवेश सॉरी परेश रावल जी हैं। ऑप्शन सी इसका होगा राइट आंसर, जो कि परेश रावल जी हैं उनको प्रमुख बनाया गया है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत 26 अंक के नुकसान के साथ निम्न में से किस स्थान पर पहुंच पाया है? तो बताइए जब आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत जो 26 अंक के नुकसान के साथ निम्न में से किस स्थान पर पहुंच पाया है? तो बताइए इसका क्या सही आंसर होगा? 105वें, 125वें, 115वें या एक सौ इक्यानवें स्थान पर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो 2020 में, यहाँ पे 2020 में ये 105वें स्थान पर पहुंच पहुंच पाया है। ठीक है, जो कि एक हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा ये लिस्ट जारी की गई है। तो अपना जो भारत है वो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में 105वें अंक पर, सॉरी 105वें स्थान पर पहुंच पाया है 26 अंक के नुकसान के कारण। ठीक है, तो यहाँ पे अपने क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। 25 क्वेश्चंस हमने यहाँ पे कर लिए हैं जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट थे। तो गाइज होप सो आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। आपको लग, लगता होगा कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, अब इससे इजी क्वेश्चंस तो क्या आएंगे।
ठीक है, तो ये RRB NTPC के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट वीडियो है। तो यदि आपको अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, जो आपके करीबी दोस्त हैं, जिन आप चाहते हैं कि उनका भी सिलेक्शन हो और वो भी अपना सिलेक्शन ले। ठीक है, तो शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर यदि आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहीं पे मैं वीडियो को बंद करती हूँ। Bye bye, take care.